क्या आप भी UPI पेमेंट्स करते हैं और स्कूल हॉस्पिटल जैसी जगहों पर बड़ी रकम देने में परिशानी होती है क्योंकि पेमेंट करते समय सिर्फ एक लाग तक का पेमेंट UPI से कर पाते हैं तो आप से परिशान होनी की बिलकुल भी जरूरत नहीं है क्योंकि अब आप हर ट्रांजेक्शन में एक लाग के वजाए पांच लाग रुपे तक का पेमेंट UPI के माध्याम से कर सकते हैं दरसल UPI पेमेंट्स की लिमिट बढ़ा दी गई है RBI गवर्नर शक्तिकान दास ने मौद्रिक नीती की बैठक के दौरान बताया था की अस्पताल और एजुकेशन इंस्टिटूट्स में बुकतान के लिए UPI पेमेंट्स की लिमिट बढ़ा दी गई है इसके साथ ही लोन पेमेंट, ब्रोकरेज, मुचुल फंड और क्रेडिट कार्ड के विल पेमेंट के लिए भी लिमिट बढ़ाई गई है साथ ही अगर आपने पिछले एक साल से UPI का यूज नहीं किया है तो 31 दिसंबर से पहले ट्रांजेक्शन करना न भूलें क्योंकि आपका UPI बंद हो सकता है इसलिए 31 दिसंबर से पहले किसी भी तरह का ट्रांजेक्शन जरूर कर लें